मनेवर यह जो फैसला है उसी एक्ट का हिस्सा है जिस एक्ट को सब चैलेंज करते हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ जब आप 5 अगस्त 2019 के बील को चैलेंज करते हो तब आप डीलिमिटेशन कमिशन एक्ट को भी चैलेंज करते हो यह मत भुलो कि आप इनके रिजर्वेशन के खिलाप बात करते हो मैं आद फिर से कहना चाहता हूँ पाक अक्यूपाई कस्मीर भारत का है हमारा है और हमसे कोई नहीं चाहता है आप मुझे लिखे कस्मीर सरकार को लिखे किसी भी विक्यके बगर आपका रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा आप मत्दार भी परोगे चुनाव भी लड़ पाओगे और जम्मू कस्मीर के अंदर आप मंत्री बनकर भी जा सकते हो मैं आज इस मान सदन के माध्यम से देश बर में विखरे पड़े कस्मीरी पंडित और अन्यविस्टापितों को कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी सरकार आपको न्याय देने के लिए कमिटेड है आप मुझे लिखे कस्मीर सरकार को लिखे किसी भी विख्यके बगर आपका रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा आप मत्दार भी बड़ोगे चुनाव भी लड़ पाओगे और जम्मू कस्मीर के अंदर आप मंत्री बनकर भी जा सकते हो आपको फुरा प्रिवार आज के पाकिस्तान अधिकूत कस्मीर से सरण लेकर भारत में आएं इन में से 26,319 परिवार ततकालीन जम्मू कस्मीर राज्य में बसे और सेज 5,460 परिवार अन्य भागों में बसे दूसरा युद हुआ 65 और 71 का और चम्म और नियाबत शेत्र से लगबग 10,065 परिवार विस्तापित हुए 35 परिवार 65 के युद में हुए और इतने ही करीब करीब 71 के युद में हुए अब तक 47, 65 और 71 के युद्धों में लगबग 41,844 परिवार विस्तापित हुए हैं उनको भी भारत सरकार ने धेर सारी चिंता करिये मैं आगे बताता हूं मगर यह बील जो है मान्यवर तीन सिटें दो जम्मू कसमीर से विस्तापित परिवारों के लिए और एक सिट पाक उक्कुपई कसमीर से विस्तापित आये हुए कसमीरी भायों के लिए रीजर्व करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने बहुत मन के साथ, चाव के साथ और सम्वेदना के साथ मनेवर यह जो फैसला है उसी एक्ट का हिस्सा है जिस एक्ट को सब चैलेंज करते हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ जब आप 5 अगस्त 2019 के बील को चैलेंज करते हो तब आप डील लिमिटेशन कमिशन एट को भी चैलेंज करते हो यह मत भुलो कि आप इनके रिजर्वेशन के खिलाप बात करते हो मानने वर डी लिमिटेशन कमिशन ने गंभीरतिय से विचार करने के बाद समुधायो का प्रतिम्री दित्वर नॉमिनेशन दोरा कराने की सिफारी इसकी है और मानने वर जो मुकस्मीर प्रसासन में जो आज स्वाभाविक है राष्टपति साजन है उसने भी अपना अभिप्राज डी लिमिटेशन कमिशन को दिया था भारत सरकाने के घुरू मंत्रा लेने भी दिया था कि इनके प्रति सिंपथेटिक व्यू लेना चाहिए इनका प् प्रकासित किया था जिसको आज कानूनी जामा पहना कर मैं ये बिल को लेकर उपस्तित हुआ हूं माने वर ये जो डी लिमिटेशन कमिशन ने और भी कई फ्यासले किये हैं मैं जरा सदन के सामने पुर्वकिस्थिति और अभिकिस्थिति बताना चाहता हूं पूर्व में ज APP कर दलात्राली से चाहते 500 में ने का राद कि पले सेम्मूना को मिला कर एक गिति द्री से और ये हूं का मैं यी द्री एक आरे उसकी जगे 90 सिटे अब Delimitation Commission ने करिए जिसको भारत सर्खार ने माना है और पाक Occupy कस्मीर की 24 सिटों को आरक्सित रखा गया है क्योंकि हम अभी भी मानते हैं जिसको जो बोलना है वो बोले इस सदन में बोला हुआ सब्द इपियास बनता है मैं आज फिर से कहना चाहता हूँ पाक Occupy कस्मीर भारत का है हमारा है और हमसे कोई नहीं जीता है मानिवर हमने 24 सिटे पाक Occupy कस्मीर के लिए जीता है मानिवर अब तक मानिवर अब तक SC-ST की सीटों में बड़ी वी संगत्ताएं भी थी और जो लिगवी जई की कहते थे समवेदन सील एप्रोच होना चाहिए समवेदन सीलता होनी चाहिए SC-ST के प्रति समवेदना से ही यह निर्णय हुआ है पहले जो साथ सीटे थी SC की उसको हमने बड़करार रखा और SC की सीट सुन्य थी क्योंकि धाड़ा 366 परमीट नहीं करती थी अब परमीट करती है 9 सीटों को रिजर्ट करती है